Nine tips every YouTuber should know. मेरी फेवरेट तो टिप नंबर सेवन है, पर टिप नंबर फाइव को सुनकर तुम्हारा दिमाग खुल जाएगा। बट उससे पहले बात करते हैं टिप नंबर वन यानी copy big YouTubers to grow on YouTube की। ओके, सो शुरू में ज्यादातर यूट्यूबर्स एक गलती जरूर करते हैं, ट्राइंग टू बी यूनिक। हाँ, मानता हूँ यूट्यूब पर वायरल जाने के लिए तुम्हारा कंटेंट थोड़ा अलग होना चाहिए, बट क्या तुम एक्चुअल में पहली ही वीडियो यूनिक बना सकते हो? ऑफ कोर्स नो। बल्कि यूट्यूब पर कुछ यूनिक करने का सबसे आसान तरीका ही है कॉपी अदर्स। कहना क्या चाह रहा है Algrow, कॉपी भी करे और यूनिक भी। Let me explain. दो हज़ार अठारह के स्टार्ट में एक चैनल बना था नेम्ड माजोम फैक्ट। नहीं, उसने कुछ अलग नहीं किया, बट अगर माजोम फैक्ट ना होता तो आज ना क्रिटिक होता ना ही Algrow. एक्चुअली यूट्यूब स्टार्ट करते टाइम तुम ब्लैंक होते हो, you have nothing जिसके ऊपर तुम बिल्ड कर पाओ। ऐसे में बेस्ट मेथड है जिन लोगों ने ऑलरेडी कुछ बिल्ड किया हुआ है, कुछ तगड़ा बनाया है, उन्हें कॉपी करना शुरू कर दो। माजोम फैक्ट एक फैक्ट चैनल था एंड तुम बड़े आराम से गेस कर सकते हो क्योंकि उस टाइम सबसे बड़ा फैक्ट या इंफोटेनमेंट चैनल फैक्टेक था। माजोम फैक्ट हंड्रेड परसेंट उसी से इंस्पायर्ड एंड कॉपीड था। बैकग्राउंड म्यूजिक से लेकर बोलने का तरीका, बी रोल्स यूज करने का स्टाइल, इवन वीडियो में ये बेफालतू का लोगो लगाना, each and everything was copied और directly inspired from Factech. But क्या कॉपी करने से एक यूट्यूब चैनल एक्चुअल में ग्रो कर सकता है? ऑनेस्टली कर तो सकता है। कई कॉपी करने वाले चैनल्स मेरे सामने ही ग्रो हुए हैं एंड आज भी उनमें बढ़िया व्यूज आ रहे हैं। बट तुम ये मान लो इससे तुम्हारा ब्रांड तो बनने से रहा एंड इवन कॉपी करके भी हजारों में शायद ही एक आध चैनल्स ग्रो होते हैं। बट स्टिल मैं कहूंगा कि कॉपी करो, पर क्यों? Because शुरू में टॉप यूट्यूबर्स को कॉपी करने का रीजन ग्रो करना है ही नहीं। माजोम फैक्ट में फैक्टेक को कॉपी करके मैंने ग्रो नहीं किया, बल्कि बैकग्राउंड म्यूजिक, एडिटिंग और कई सारी चीजें सीखी जो कि शायद मैं कुछ यूनिक करने के चक्कर में सीख ही नहीं पाता। पर Algrow हम कॉपी करके बस सीखते ही रहेंगे क्या? खुद ग्रो कब करेंगे? एंड कॉपी करेंगे तो लोग कॉपी कॉपी कहकर नेगेटिव कमेंट्स नहीं करेंगे क्या? तो वन, शुरू में तुम बेसिक से सीखते हो तो उस टाइम तुम ग्रो हो ही नहीं सकते। ऐसे में जब ऑडियंस होगी दस पंद्रह लोगों की, कौन ही नेगेटिव कमेंट करेगा भाई। टू, तुम्हें कॉपी ग्रो के लिए नहीं बल्कि सीखने के लिए करना है। तो जैसे जैसे तुम्हें लगने लग जाए कि तुम बेटर वीडियोस बना पा रहे हो, कीप इवॉल्विंग। शुरुआत कॉपी करके करनी है बट इवेंचुअली अपना कुछ यूनिक, कुछ तगड़ा क्रिएट करना है। ब्रायन जी जॉनसन के रेड बैकग्राउंड में मैंने ग्राफ और प्रूफ्स ऐड करके उनको इवॉल्व किया। फैक्टेक स्टाइल वीडियो से सीखने के बाद मैंने उन लर्निंग्स को अपनी क्रिटिक वाली वीडियोस में डाला, कुछ यूनिक क्रिएट किया। तुम्हारा सक्सेस मंत्र और पॉइंट नंबर वन है copy but not to copy, rather to eventually evolve. तो टिप नंबर टू के लिए हम एग्जांपल लेंगे कि क्यों मिस्टर बीस्ट ने अपनी एक लाखों रुपए में बनी हुई वीडियो को डिलीट कर दिया एंड सारे पैसे पानी में बहा दिए। बट फिर से बता दूं, टिप नंबर सेवन मेरी बिल्कुल फेवरेट है, वहीं टिप नंबर फाइव तुम्हारा दिमाग खोल कर रख देगी। ओके, सो कुछ टाइम पहले कॉलिन एंड समीर के साथ मिस्टर बीस्ट के मैनेजर रीड का एक पॉडकास्ट आया था। Exactly forty one minutes twenty two seconds पर वो बताता है मिस्टर बीस्ट ने एक फुल वीडियो रिकॉर्ड करी थी जहां वो दुनिया के सात अजूबे seven wonders of the world के पास जाता है। मिस्टर बीस्ट के इस ट्वीट के हिसाब से इस पर साठ लाख से भी ज्यादा का खर्चा आया था, बट वो वीडियो कभी मिस्टर बीस्ट के चैनल पर आई ही नहीं। रीजन पता है? शायद तुम यकीन ना कर पाओ, बट रीजन बस ये था कि मिस्टर बीस्ट उस वीडियो के लिए एक तगड़ा थंबनेल नहीं बना पा रहा था। बस इतने से रीजन की वजह से मिस्टर बीस्ट ने अपनी साठ लाख की वीडियो को कभी अपलोड ही नहीं किया। अब मैं तुम्हें ऐसा करने के लिए बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूं, बट इससे हम समझ सकते हैं कि एक वीडियो के लिए उसका थंबनेल कितना ज्यादा जरूरी होता है। एंड इसलिए टिप नंबर टू है, think of the thumbnail idea before even making the video. मुझे पर्सनली जब तक किसी वीडियो के लिए एक तगड़ा थंबनेल आइडिया नहीं मिलता है, मैं वीडियो बनाता ही नहीं हूं, because बिना थंबनेल के उसे रीच ही नहीं मिलेगी तो बनाने का फायदा क्या। तो एक वीडियो बनाने से पहले ये सोचो कि तुम थंबनेल और टाइटल में ऐसा क्या करने वाले हो जिससे उस पर क्लिक्स आएंगे। लेकिन इसके चक्कर में तुम एक बहुत बड़ी गलती कर सकते हो जिससे व्यूज उल्टा कम हो जाएंगे। तो गलती बताऊंगा, बट उससे पहले बात करते हैं बोनस टिप यानी earn more money on YouTube के बारे में। तो YouTube पर एडसेंस से तो पैसा आता ही है, बट उससे भी पांच या इवन दस गुना पैसा मिलता है YouTube sponsorship से। मुझे अपना पहला स्पॉन्सर मिला था फिल्मोरा टेन। बेसिकली मैंने उन्हें खुद से एक ईमेल भेजा था जिससे ये हो पाया। तो अगर तुम्हें भी ज्यादा से ज्यादा स्पॉन्सर्स चाहिए, you need to learn the art of cold emailing. एक टिप देता हूं, अगर तुम अपने मेल के साथ एक media kit लगा देते हो, स्पॉन्सरशिप मिलने के चांसेस काफी बढ़ जाएंगे। डिस्क्रिप्शन वाली लिंक पर क्लिक करके Wondershare PDFelement download and install कर लेना। अब मैं तुम्हें बताता हूँ media kit होती क्या है एंड उसे बनाना कैसे है। तो media kit एक फाइल होती है जिसको देखकर कोई भी स्पॉन्सर या ब्रांड जल्दी से जल्दी तुम्हारे चैनल और तुम्हारे बारे में जान पाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने ये तुम्हें दिखाने के लिए media kit का एक पेज बनाया है। वन, ये सुंदर तो होना ही चाहिए। इसके लिए तुम पिक्साबे, पिक्सल्स, अनस्प्लैश या ऐसी किसी भी वेबसाइट से कोई भी बैकग्राउंड डाउनलोड करके यहाँ लगा सकते हो। फिलहाल मुझे तो सॉलिड कलर ही सही लग रहा है तो मैं वही यूज करूंगा। टू, इसमें तुम्हें अपने चैनल की ऑडियंस के बारे में बताना है। फॉर एग्जाम्पल, तुम्हारी कुकिंग से रिलेटेड ऑडियंस है तो खाने वाले ब्रांड्स को ज्यादा फायदा होगा। एडिटिंग वाली ऑडियंस है तो एडिटिंग सॉफ्टवेयर जैसे कि वंडरशेयर, डेमोक्रेटर, इनको ज्यादा फायदा होगा। अगेन, इसके लिए तुम यहाँ टेक्स्ट, इमेज जो चाहो इंसर्ट एंड उसे एडजस्ट कर सकते हो। शॉर्ट में बताऊं तो तुम्हें अपनी media kit से ब्रांड को कन्विंस करना है कि तुम्हें स्पॉन्सर करने से उसका क्या फायदा होगा। एक बार तुम डील क्लोज कर लेते हो, वंडरशेयर PDFelement तुम्हें स्पॉन्सर्स को हैंडल करने में भी काफी हेल्प करने वाला है। तुम इसको यूज करके किसी भी पीडीएफ डॉक्यूमेंट पर डिजिटली साइन भी कर सकते हो। इसमें कई सारे बने बनाए टेम्पलेट्स भी अवेलेबल है। तो let's say तुम्हें किसी भी ब्रांड के लिए एक इनवॉइस बनाना है, कोई भी इनवॉइस का टेम्पलेट चूज करना, अपने हिसाब से कस्टमाइज करना है, फिर डिटेल्स भरने हैं and you are good to go. अगर तुम्हारे पास कोई इंपॉर्टेंट फाइल है तो तुम PDFelement को यूज करके उसमें पासवर्ड भी लगा सकते हो। बेसिकली अगर तुम्हारा पीडीएफ से रिलेटेड कोई भी काम होता है, डिस्क्रिप्शन वाली लिंक को यूज करके आज के video sponsor Wondershare PDFelement को डाउनलोड जरूर करना। फिलहाल बात करते हैं कि एक तगड़े थंबनेल से तुम्हारे व्यूज डाउन कैसे हो सकते हैं।
Okay, so tip number two में मैंने तुम्हें कहा था जब तक एक तगड़ा थंबनेल आइडिया ना मिले वो वीडियो मत बनाना। अपने आप में ये सत्य है, बट इसके चक्कर में कई लोग वीडियो बनाएंगे ही नहीं। वो सोचेंगे कि नहीं यार इसका कोई बढ़िया थंबनेल आइडिया नहीं मिल रहा है, पहले वो सोचता हूँ। इवेंचुअली होगा कुछ नहीं, बस प्रोक्रेस्टिनेशन। ये प्रॉब्लम सबसे ज्यादा एक परफेक्ट वीडियो बनाने के चक्कर में होती है। इसका सॉल्यूशन क्या है? सिंपल, हर वीडियो में अपना हंड्रेड परसेंट दो ही मत, बल्कि ज्यादा वीडियोस बनाओ और सब में अपना सत्तर से अस्सी परसेंट एफर्ट लगाओ। ऐसा करते करते तुम्हारी पचासवीं या सौवीं वीडियो का सत्तर से अस्सी परसेंट ही तुम्हारी दसवीं वीडियो के एक सौ दस परसेंट से भी काफी ज्यादा हो जाएगा। तो शुरू में अस्सी परसेंट क्वालिटी के साथ ज्यादा फोकस क्वांटिटी पर करो। बट Algrow हमें तो एक वीडियो बनाने में ही कई दिन लग जाते हैं, तो क्वांटिटी पर फोकस करें कैसे, बताता हूं। ओके, सो इससे पहले कि मैं टिप नंबर फाइव की बात करूं जो कि यूट्यूब को लेकर तुम्हारा दिमाग खोलकर ही रख देगी, कम टाइम में ज्यादा वीडियोस बनाने के दो सिंपल से तरीके हैं। वन, तुम अपनी वीडियो को नॉर्मल तरीके से बनाओ ही मत। अब इसका क्या मतलब है? एक नॉर्मल यूट्यूबर सबसे पहले एक वीडियो के लिए आइडिया सोचता है, उस पर रिसर्च करता है, स्क्रिप्ट लिखकर उसे रिकॉर्ड एंड फिर एडिट करता है। फाइनली वो वीडियो तुम्हें यूट्यूब पर देखने को मिल जाती है। अब ये मेथड कुछ लोगों के लिए काफी तगड़ा है, बट क्या हो अगर मैं कहूँ ज्यादातर लोगों के लिए इससे बेटर मेथड ऑलरेडी कुछ यूट्यूबर्स यूज करते हैं, एंड वो मेथड है बैचिंग। बेसिकली आइडियाज के लिए कोई भी नोट ऐप इंस्टॉल कर लो, जब भी दिमाग में कुछ आइडिया है उसे सेव कर लेना। ऐसा करने से तुम्हारे पास हमेशा कई आइडियाज होंगे। अपनी बात करूँ तो हर चैनल के लिए सौ दो सौ आइडियाज तो बस ऐसे ही लिखे रहते हैं। सिमिलरली एडिटिंग करने बैठो तो एक साथ दो तीन वीडियोस करना, स्क्रिप्ट करो तो भी एक साथ दो तीन स्क्रिप्ट लिखना। इससे तुम्हारा फ्लो भी बेटर रहेगा कि लाइक तुम स्क्रिप्ट कर रहे हो तो वही करे जा रहे हो, एंड तुम्हें हर बार जीरो से शुरू नहीं करना पड़ेगा, बल्कि हमेशा कुछ होगा टू वर्क अपॉन, जिससे तुम्हारा काम काफी आसान हो जाता है instead of working from zero. But चाहे तुम बैचिंग कर लो या पहली दो टिप्स का यूज कर लो, अगर तुम यूट्यूब एल्गोरिथम को समझने में ही गलती कर देते हो भूल जाओ व्यू। तो अब बात करते हैं about algorithm. Okay so YouTube growth पर एक एडवाइस तुम्हें लिटरली हर एक यूट्यूबर देता है, जितना ज्यादा तुम्हारा वॉच टाइम और सी टी आर होगा उतना ज्यादा तुम्हारे व्यूज होंगे। बट क्या हो अगर मैं कहूं ये सच नहीं है। वर्ल्ड अफेयर्स नाम से यूट्यूब पर एक चैनल है जहां प्रशांत धवन सर जियोपॉलिटिक्स के बारे में बात करते हैं। अब शुरू में तो वीडियो बिल्कुल नॉर्मल सी होती है, बट लिटरली हर वीडियो के एंड का एक मिनट अनअकैडमी के कोर्स के बारे में होता है एंड ऑलमोस्ट हर वीडियो में सेम ही होता है। कहने का मतलब है जहां लोग शुरू में तो वीडियो आराम से देखते हैं, एंड के एक मिनट को मैक्सिमम लोग स्किप करते होंगे एंड फिर ग्राफ कुछ ऐसा हो जाता होगा। इन अदर वर्ड्स, जहां नॉर्मली शायद इन वीडियोस पर पचास परसेंट का ऑडियंस रिटेंशन आता, दस से बीस परसेंट रिटेंशन तो आउटरो की वजह से डायरेक्टली माइनस हो जाता है। बट क्या इससे वर्ल्ड अफेयर्स के व्यूज कम हुए हैं? मेरे को तो बिल्कुल भी नहीं लगता है। उल्टा यहाँ दिन में दो से तीन वीडियोस अपलोड होती हैं एंड शायद ही ऐसी कोई वीडियो होगी जिसे मैंने आज तक मिस किया हो। इवन हर वीडियो पर चार से सात लाख व्यूज तो आते ही आते हैं। यूट्यूब भी हर वीडियो को प्रमोट करता है। तो ये चल क्या रहा है, रिटेंशन कम होने से व्यूज पर फर्क क्यों नहीं बढ़ा? एंड इसका जवाब है कि एल्गोरिथम इतना सिंपल नहीं है कि बस वॉच टाइम और सी टी आर बढ़ाया और व्यूज आ गए। एल्गोरिथम उसके अलावा भी कई चीजों को देखता है एंड उसे पता है कि वर्ल्ड अफेयर्स की वीडियोस में ऐसा आउटरो होता है जिसे लोग स्किप करते हैं, बट स्टिल ऑडियंस वीडियोस को पसंद करती ही है। आउटरो सही नहीं लगता तो स्किप कर देते हैं, बट हर वीडियो देखने के लिए वापस तो आती ही है ना, यानी ऑडियंस को वर्ल्ड अफेयर्स की वीडियोस पसंद है। एंड एल्गोरिथम का काम लोगों को पसंद की वीडियोस दिखाना है, ना कि ज्यादा वॉच टाइम वाली videos. In short tip number five है कि एल्गोरिथम, वॉच टाइम, सी टी आर ऐसी चीजों पर फोकस करो, बट अपना मेन गोल कभी मत भूलना। एक ऐसी वीडियो बनाना जिसको देखकर ऑडियंस का मन करे कि काश एक और वीडियो देखने को मिल जाए, एंड वो ऐसा करे भी। लेकिन अगर तुम हर वीडियो ऑडियंस के पसंद की बनाने लग जाओ तो वो तुम्हें थोड़े टाइम तक देखेंगे, बट इवेंचुअली तुम्हारा चैनल डेड ही हो जाएगा। ऐसा क्यों? इससे पहले कि मैं अपनी फेवरेट टिप नंबर सेवन के बारे में बात करूं, तुम्हें बताता हूं कि एक चैनल को डेड होने से कैसे बचाना है। कॉन्सेप्ट बड़ा ही सिंपल है, two ratio one rule, and इसके बारे में डिटेल में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है। शॉर्ट में इतना समझो, अगर तुम एक ही टाइप के कंटेंट को बनाते रहते हो, कुछ टाइम बाद तुम्हारी ऑडियंस उससे बोर हो ही जाएगी। तो two is to one ratio rule का यूज करके तुम दो वीडियोज ऑडियंस की पसंद की डालो एंड फिर एक वीडियो में एक्सपेरिमेंट करो। इससे ना तुम्हारी एग्जिस्टिंग ऑडियंस कम होगी, बट साथ में तुम कुछ नया भी बना पाओगे। अगेन डिटेल्स इस वीडियो में है। फिलहाल बात करते हैं मेरी फेवरेट टिप नंबर सेवन के बारे में, यानी get free views using the simple method. Okay so YouTuber एक तो होता है सी टी आर यानी क्लिक थ्रू रेट। ये बताता है कि जब यूट्यूब तुम्हारी वीडियो लोगों को दिखाता है तो उसमें से क्लिक कितने लोग करते हैं। ऐसे ही एक मैट्रिक होता है नेम्ड ई सी टी आर यानी end screen click through rate. ये बताता है कि जब एंड में लोगों को कोई वीडियो देखती है तो उस पर कितने लोग क्लिक करते हैं। अब अगर एक इंसान तुम्हारी फुल वीडियो देखता है, हाई चांसेस है कि उसे तुम्हारी वीडियो काफी पसंद आई होगी। ऐसे में अगर तुम उससे दूसरी वीडियो पर भी क्लिक करवा पाओ, यूट्यूब को लगेगा कि ये तो कमाल का चैनल है। वन गेटिंग मोर व्यूज वाली वीडियो है तो एंड स्क्रीन में भी व्यूज बढ़ाने के तरीके से रिलेटेड ही वीडियो लगाओ। जी टी ए फाइव पर वीडियो बनाई है तो एंड स्क्रीन में भी जी टी ए फाइव का ही कोई गेम प्ले लगाओ। टू, ऑडियंस को पता ही नहीं लगना चाहिए कि तुम्हारी वीडियो एंड होने वाली है, बल्कि उन्हें सीधे तुम्हारी दूसरी वीडियो सजेस्ट करो। अगर इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल देखना है तो टिप नंबर सेवन में बताऊंगा, बट उससे पहले बात करते हैं कि कई बार हम अपने कंटेंट को तो इंप्रूव कर लेते हैं बट व्यूज नहीं बढ़ते, क्यों? ओके सो अगेन इस पर भी मैंने ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बनाई हुई है एंड उसका लिंक भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शॉर्ट में समझो, let's say तुम्हारा कंटेंट जीरो से टू तक इंप्रूव करता है, बट क्या इसका मतलब है व्यूज भी जीरो से टू जाएंगे? नहीं, बल्कि जस्ट टू एक्सप्लेन you, तुम्हारा कंटेंट तो धीरे धीरे इंप्रूव होते रहेगा, जीरो से वन, वन से टू, टू से three and so on, but तुम्हारे व्यूज शुरू में जीरो ही रहने वाले हैं। ऐसा इसलिए because जब तक तुम्हारा कंटेंट एक थ्रेशोल्ड, जो कि यहाँ लगभग आठ होगी, उसे पार नहीं कर लेता है, वो कंटेंट देखने लायक ही नहीं होगा तो ग्रोथ कहां से होगी। बट जैसे ही तुम्हारा कंटेंट देखने लायक बन जाता है, तुम्हारा चैनल एकदम से वायरल जाने वाला है। इतने व्यूज आएंगे कि भाई तुम खुद ही नहीं समझ पाओगे आ कैसे रहे हैं। Moral of the story is, शुरू में मेहनत लगेगी पर व्यूज नहीं आएंगे। एंड इसी रीजन की वजह से निन्यानवे परसेंट यूट्यूबर्स यूट्यूब को क्विट ही कर देते हैं। बट कुछ भी करके अगर तुमने इस मेहनत वाले फेज को पार कर लिया, ट्रस्ट मी ब्रो, मजा ही आ जाएगा। लेकिन क्या तुम्हें पता है तीस से पचास परसेंट लोग तो वीडियो को उसके पहले तीस सेकंड्स में ही छोड़ देते हैं। ऐसे में वो वीडियोस कभी लोगों तक पहुंच ही नहीं पाती हैं। यही रीजन है मैंने इस वीडियो में लंबा इंट्रो रखा ही नहीं, बस दो लाइंस एंड बात खत्म। बट ऑब्वियसली ऐसा हर इंट्रो में तो पॉसिबल नहीं है ना। ऐसे में एक और टेक्निक है जिसका यूज करके तुम लोगों को इंट्रो में ही हुक कर सकते हो। इससे तुम्हारे व्यूज तो बढ़ेंगे ही, तुम वायरल भी जा सकते हो। बट वो टेक्निक है क्या, अब ये जानना तो लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक कर लेना एंड राइट वाली वीडियो में मैंने बताया है कि ई सी टी आर कैसे बढ़ाते हैं, जो कि जस्ट मैंने अभी अभी इस वीडियो के साथ भी किया है। Hashtag practical example. बाकी हाँ, टिप नंबर नाइन भी यही थी।